Hi friends, welcome back to my channel और मैं हूँ Bharti और आज की वीडियो में आप लोगों के साथ एक छोटी सी नर्सरी से की हुई शॉपिंग जो है वो शेयर करने वाली हूँ। और मुझे जो है एक पॉट चाहिए था, बिल्कुल जैसे छोटा सा। तो मेरे पास एक न्यू कैक्टस मैंने लिया है तो उसके लिए मैंने ये ट्वेंटी रुपीज़ का प्लास्टिक का एक पॉट लिया है। काफ़ी छोटा है, लगभग चार से पाँच इंच के बीच में होगा और इसकी जो प्राइस है वो है ट्वेंटी और अच्छी क्वालिटी है, मैं ज़्यादा ख़राब नहीं है, लेकिन पॉट काफ़ी छोटा है बट खुला है। दूसरा है ये बॉटल, तो मेरे पास काफ़ी टाइम से मैं लेना चाहती थी, लेकिन जो एक फिफ्टी सिक्सटी की आती है छोटी बॉटल, मुझे वही पसंद है। तो बट वो जो है ख़राब जल्दी हो जाती है, वन मंथ भी नहीं निकलता है, उसका जो स्प्रे वाला पार्ट होता है वो बिल्कुल ख़राब हो जाता है और उसको मैंने ठीक करने की कोशिश भी की है लेकिन नहीं हो पाया है। तो इस तरह के जो छोटे छोटे से लीफी प्लांट्स होते हैं प्लांट्स होते हैं या succulents होते हैं, तो इनको स्प्रे करना थोड़ा अच्छा भी होता है और अच्छा लगता भी है। मेरे पास एक ये परफ्यूम की छोटी सी बॉटल है जिसमें पानी बहुत कम आता है और इसको जो है थोड़ा ज़्यादा ही प्रेशर से स्प्रे करना पड़ता है और इसीलिए फिर हो नहीं पाता है पूरे प्लांट्स पे, एक पे करना हो तो हो जाएगा, इसीलिए फिर मुझे ये बड़ी बॉटल जो है बाय करनी पड़ी। तो पूरे ये टू ट्वेंटी के बोल रहे थे तो टू हंड्रेड में ये मिल गई है। तो वहाँ से एक ये बॉटल मैंने ली थी और ये कुछ प्लांट्स लिए थे। तो अभी मैं प्लांट्स भी आपको दिखाती हूँ। सबसे पहला तो ये है क्रेसुला की वैरायटी है, सकुलेंट प्लांट है, बेबी नेकलेस इसे कहते हैं। मोस्टली सब लोग इसे बेबी नेकलेस ही कहते हैं, वैसे इसके काफ़ी सारे नाम हैं। और एक इसे जो है बटन प्लांट प्लांट ऐसे कुछ करके भी कहते हैं। तो जैसे किसी धागे में बटन पिरोए हुए हों इस तरह से है बिल्कुल ये देखने में सेम टू सेम। और ये जो प्लांट है मैं काफ़ी टाइम से देख रही हूँ यूट्यूब पे, मतलब कि खुद के खुद जैसे वीडियोस आ जाती हैं। तो मैंने यहाँ नर्सरी पे इसको कॉमनली नहीं देखा है, कहीं कहीं पे देखा है मैंने, और कभी मैंने इसका प्राइस भी नहीं पूछा था। एक दिन मैं एक नर्सरी पे गई थी तो वहाँ पे काफ़ी सारे प्लांट्स इस तरह से succulents पड़े हुए थे और सबसे जो ज़्यादा सुंदर है मुझे यही लगा और प्राइस भी इसका अच्छा लगा। तो ये प्लांट जो है मुझे फिफ्टी रुपीज़ में मिला है। चार इसकी जो लंबी लेगेसी ब्रांचेस हैं और नीचे से छोटे छोटे बेबी प्लांट्स भी निकल रहे हैं, तो थोड़ा आगे बुशी भी हो जाएगा क्योंकि जो ब्रांच लंबी है उनमें से भी इसकी काफ़ी जो ग्रोथ है वो नई नई हो रही है, इसमें से ब्रांचेस हो रही हैं। तो इसको काट के हम कटिंग से मल्टीप्लाई कर सकते हैं और कटिंग इसकी मैंने सुना है कि जल्दी लग जाती है, बाकी मुझे पता नहीं है, अभी ट्राई करूँगी तो फिर शेयर करूँगी डिटेल में। तो यहाँ पे आप देखे देख सकते हैं नीचे छोटे छोटे से इसके और भी जो ब्रांचेस है वो निकल रहे हैं। तो सकुलेंट प्लांट है ये, जो इसके जो एजेस थोड़े रेडिश से हुए पड़े हैं, ये ठंड के कारण है। तो ठंडी हवा चलती है शायद उसकी वजह से काफ़ी सारे succulents मेरे भी मैंने देखा है इस बार रेड हो रहे हैं और ये जो है देखने में भी अच्छे लगते हैं। तो कुछ लोग कहते हैं कि ये कलर जो है धूप से आता है तो ये कलर मेरे हिसाब से धूप से नहीं आता है, ये ठंडी हवा से बनता है क्योंकि मैंने शेड में जो प्लांट्स रखे हैं, बिल्कुल शेड, बिल्कुल भी वहाँ पे सनलाइट जो है हल्की सी भी नहीं पड़ती है तो वहाँ पर भी ये इस तरह की रेडनेस होती है प्लांट पे। तो ये मुझे लगता है ठंड की वजह से है, शायद जो ठंडी हवा से या फिर कुछ भी मतलब ये नहीं पता अब कैसे है, लेकिन है ये ठंड के कारण तो धूप से ये रेड नहीं होते हैं। लेकिन जो इसकी बनावट है काफ़ी खूबसूरत है और जो इसमें इस तरह से टेक्सचर से बन रहे हैं वो भी देखने में कुछ डिफरेंट से हैं, अलग से हैं। तो कुल मिला के ये जो प्लांट है बहुत ही ज़्यादा सुंदर है और मुझे काफ़ी पसंद आया है। तो था भी फिफ्टी रुपीज़ में एक ये बॉटल प्लांटर में सॉरी ग्लास प्लांटर में इस तरह से जैसे होते हैं उसमें लगा हुआ है और लगा ऐसे लग रहा है कि काफ़ी पुराना है क्योंकि ये ग्रीन ग्रीन उस पर मिट्टी पे हो रखा है तो उससे लग, पता चल जाता है कि प्लांट जो है कब रिपोर्ट किया गया है। और इसका जो ये ग्लास है, अभी मैं इसको रिपोर्ट नहीं करूँगी क्योंकि अभी ये ठीक ठाक है, जब लगेगा कि इसको रिपोर्ट करना चाहिए तब कर दूँगी। तो अभी जिसकी रिपोर्टिंग की बारी है वो है ये कैक्टस, जो कि मैंने लास्ट ही एक अलग शॉप से लिया है और ये जो कैक्टस है ये काफ़ी सुंदर होता है। इसके हेरी से इस तरह से ऊपर कांटे होते हैं, नीचे से ये काफ़ी हार्ड हैं, देखने में सॉफ्ट लग रहे हैं, लेकिन जो नीचे जैसे जैसे पुराने होते जाते हैं वो ऐसे हार्ड ही हार्ड होते जाते हैं और ऊपर के सॉफ्ट रहते हैं, जैसे किसी एनिमल के हेयर होते हैं। तो बिल्कुल ये देखने में और टच करने में भी बिल्कुल वैसे ही हैं। तो ये कैक्टस काफ़ी खूबसूरत होता है, मैंने काफ़ी बार इसको देखा है, तो मैं लेना भी चाहती थी, लेकिन वहाँ पे फोर हंड्रेड का मैंने देखा था, लेकिन ये मुझे आ, है तो कॉस्टली, लेकिन उसके कंपैरेटिवली काफ़ी कम रेट में मिल गया है। तो ये पॉली बैग में लगा हुआ है, तो इसी के लिए मैंने इसके ये जो पॉट है नीचे इसके लिए ख़रीदा है। तो आज मैं इसकी रिपोर्टिंग करूँगी। ये जो प्लांट है कैक्टस का, ये मुझे मिला है वन थर्टी में। वैसे इसका जो प्राइस था वो वन फिफ्टी था। और जिस शॉप से मैंने इसको ख़रीदा है वहाँ पर एक लड़की है जो कि वर्किंग है और ओनर कोई और है। तो मतलब कि जब भी मैं वहाँ पे जाती हूँ तो मुझे उनके प्लांट तो अच्छे मिलते ही हैं, हेल्दी होती है, लेकिन उनके जो प्राइस हैं वो भी अच्छे होते हैं। तो मैं उनको बोलती हूँ प्लांट लेने से पहले कि इसमें कितना लेस हो सकता है, तो वो अपने आप कर देती है। तो ये ऐसा नहीं है कि हर बोलें कि हर प्लांट में से नहीं करना है, तो वो जितनी भी मैं वहाँ से चीज़ें लेती हूँ, चाहे प्लांट है पॉट है, तो सभी में से वो लेस कर देती हैं। तो काफ़ी वहाँ पे मुझे शॉपिंग करके भी अच्छा लगता है। तो ये जो प्लांट है कैक्टस का, ये वन थर्टी में मिला है और ये हार्डी होते हैं कैक्टस, शायद अभी मुझे इसके बारे में ज़्यादा नहीं पता है। इसकी डिटेल वीडियो भी मैं आगे शेयर करूँगी जैसे जैसे इसके साथ टाइम बिताऊँगी।
उसके बाद ये वाला एक कैक्टस है, काफ़ी रेयर है, हर नर्सरी पे नहीं मिलता है, यहाँ भी हर नर्सरी पे नहीं मिलता है तो ये लकीली मुझे ये मिल गया है। तो एक दो शायद नर्सरी पे मैंने यहाँ पे देखा है तो प्राइस इसका काफ़ी हाई होता है, थ्री टू फोर हंड्रेड या फिर फाइव टू सिक्स हंड्रेड ऐसे होता है, अकॉर्डिंग टू प्लांट की जो ग्रोथ होती है इसकी। ये जो प्लांट है एक सकुलेंट प्लांट है ये भी, तो इनके जो नाम है वो मैं मेंशन भी नहीं करूँगी क्योंकि मैं खुद श्योर नहीं हूँ अभी, और फिर थोड़ा सा हो जाता है कि प्लांट का नाम जो है गलत ले लिया है, तो कईयों को नहीं पता होता है, तो फिर वो उनको यही लगता है कि यही नाम है। तो अच्छे से फिर मैं सर्च करके इनके जो नाम है या डिटेल वीडियो है वो मैं शेयर करूँगी। इस प्लांट में सीड्स भी बनते हैं और इसमें फ्लावरिंग भी होती है, येलो कलर की होती है शायद, अब मुझे ये नहीं पता कि ये येलो कलर में ही है या कोई और कलर है। तो काफ़ी डिफरेंट सा यूनिक सा एक ये प्लांट देखने में हमें ऐसे लगता नहीं है कि ये प्लांट है, कुछ और ही चीज़ लगती है। तो जब मैंने इसको फर्स्ट टाइम देखा था यूट्यूब पे, मुझे भी ऐसे ही लगा था, मुझे नहीं पता था कि यहाँ पे ये मिल जाएगा, लेकिन काफ़ी अच्छे प्राइस में मुझे ये यहाँ पे मिल गया है। तो ये पॉट में लगा हुआ है, ये मुझे वन थर्टी में ही मिला है। तो ये दोनों मैंने कैक्टस और ये वाला जो प्लांट है एक ही नर्सरी से लिए हैं, एक ही शॉप से, तो टू सिक्सटी के मुझे ये दोनों पड़े थे। और इस ये वाली जो इस तरह से जो शॉपिंग है वो मैंने की है। तो आ, आ, कल मैंने एक पोस्ट शेयर की थी पॉट्स की, तो जिस पे मुझे आज एक कमेंट आया था कि आप प्लांट्स जो है दिखा दिखा के ललचा देते हो, तो ऐसे होता है, हमें भी ऐसे मन करता है लेने का, लेकिन अवेलेबल नहीं होते हमारे आसपास। तो उन्होंने एड्रेस पूछा था, तो एड्रेस अगर मैं बताऊं तो मैंने काफ़ी बारी बोला है कि शिलोंग में रह रही हूँ और उम्पलिंग वो जगह है जहाँ पे हम रह रहे हैं, तो हमारे पास ही पड़ता है एक नोंगमाई शोंग करके जगह का नाम है। यहाँ पे छोटे छोटे से एरिया या कह लीजिए कि गांव है, तो छोटे छोटे एरिया के ही अलग अलग नाम हैं। तो ये उम्पलिंग में ही पड़ता है, मतलब कि ये जो नर्सरी है, तो एग्जैक्ट जो भी लोकेशन है या कुछ भी है वो मैं आगे जब कभी भी वहाँ पे जाऊँगी, शायद जाऊँ आजकल में, तो उस टाइम पे मैं शेयर कर दूँगी। लेकिन इनकी कोई ऐसी सर्विस नहीं है कि ये ऑनलाइन जो है कोरियर वगैरह करें। यहाँ पे मैंने दो तीन जगह से पूछा है क्योंकि पहले भी मुझे कमेंट आया था, तो इस तरह से यहाँ पे कोरियर कम ही करते हैं या करते ही नहीं हैं। तो यहाँ पे रिपोर्टिंग हो चुकी है इस प्लांट की, जो कैक्टस है, तो जो मिट्टी है इसमें मैंने वही यूज़ की है, थोड़ी सी मुझे और डालनी पड़ी है। आज की वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं, अच्छी लगी तो लाइक करना। फिर से मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।